नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल प्रैक्टिकल एलेक्ट्रिकल में है कि बहुत दिनों से मुझे बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रही थी कि एक के लिएई में एक वीडियो बनाया जाये श्लिपरिंग और टेनेटर के वर्किंग पर तो अल्रेडी मेरा एक वीडियो था यूटूब पर जिसमें श्लिपरिंग और पूरा एक्स्पेन किया हुआ था लेकिन वह इंग्लिश में था तो इसलिए बहुत लोगों का सुझाव था कि एक हिंदी में वीडियो बनाया होंगा तो बेजिकली जो स्लिपरिंग और यह सबसे आपके सकते हैं बहुत रिलाइबल और अल्टेनेटर हुआ करता था आज कल यह मार्केट में बहुत कम जगा पर अवेलेबल है आज तो बहुत सारे और अल्टेनेटर आ चुके हैं जो एवीयर के ऊपर काम करते हैं तो अगर आप स्लिपरिंग अल्टेनेटर की बात करो तो यह बहुत रिलाइबल अल्टेनेटर है आज कल इनका यूज जो है वो सीटीज में बहुत कम हो गया है लेकिन आज भी अगर आप गाउं साइड में जाओगे विलेज साइड में जाओगे तो यह अल्टेनेटर आज भ 3 3 half तिर अगर आप आज के औरेंटर अगर देखोगे तैं़ ये ऐडनेटर अभी के जिए नए जनरेशन के और हैं ये ओर लोड में बिल्कुल नहीं चलते हैं ये डायरेक्ट क्रीप फो लेकिन यह पुराने जो Slipping Alternators हुआ करते थे, यह 20% Overload में भी चलते थे, तो आज हम देखेंगे कि यह Alternators में कौन से कौन से Parts लगते हैं और उनका काम क्या है, तो बेजिकली यह Alternator में Total 5 सबसे ज़्यादा Important चीज़ें हैं, तो सबसे ज़्यादा हो गया, आपका First One हो गया, आपका Main Stator, यह जो Stator Winding की, Stator की जो Winding है, इसे हम सबसे ज़्यादा Important मानते हैं, तो यह Winding जो है, यह Particular, यह DC Winding है, आप देख सकते हो, यह 4 Coil है, मतलब North-South, North-South, तो यह 4 Coil है, और उसका जो Output है, वो सिर्क 2 Wire का है, मतलब यह Winding DC Winding है, तो यह क्या करती है, इसमें जब Voltage दिया जाता है, तो इसमें एक Magnetic Field Create हो जाएगे, तो यह Magnet के जैसे कान करेगा, तो 2nd आपका Part है, उसका Main Rotor, तो Alternator का जो Rotor है, यह Particular Alternator का जो Rotor रहता है, यह हमेशा AC रहता है, मतलब इसका Winding जो है, वो AC Winding है, आप Slip Ring देख सकते हो, इसका End में लगाया हुआ, तो यह Slip Ring AC Winding को Connect करता है, तो आप देख सकते हो, इसमें चार रिंग है, तो तीन आपका Phase हो गया, और चौता वाला आपका Neutral है, तो दो चीजें हो गए, Main Stator, Main Rotor, उसके बाद आता है आपका Rectifier, तो इसमें एक Rectifier लगता है, और उसे कहते हैं, Molded Rectifier, तो यह Normally जो भी और कोई Rectifier रहता है, हमारा AC to DC Convert करने वाला, सेम यही है, सिर्फ इसका जो Power Rating है, वो थोड़ा ज्यादा रहता है, तो इसमें आप देख सकते हो, तो टोटल पाँच वायर है, तो तीन वायर आपका हो गया, R, Y, B, माने AC का सप्लाई, और बागी के दो वायर है, वो है DC, यानि Positive, Negative, तो आपका Molded Rectifier में तोटल पाँच वायर है, 3 उसका Input, 3 Input AC, और 2 उसका DC Output, उसके बाद आता है आपका CTBT Coils, यह Alternator में 3 CTBT Coils आप देख सकते हो, यह 3 है क्योंकि यह 3 Phase का है, तो अब CTBT Coils होती क्या है, CTBT Coils अगर आप Compare करने कहें, तो CTBT Coil एक Transformer के जैसे ही है, तो इसमें एक Input रहेगा, एक Output रहेगा, और उसमें आपको 3 ने तो 4 Tappings आएंगे, तो यह जो Tappings है, यह आपको Voltage Selection के लिए दिये जाते हैं, तो आप उसे Variable Transformer भी कैसे सकते हो, तो CTBT Coil जो है, उसे आप एक Transformer की तरह compare करें, तो उसमें एक Input रहेगा, एक Output रहेगा, और Voltage Selection के लिए 3 ने तो 4 ने तो 5 उसमें Tappings रहेंगे, आपके Design के इसाब से, तो यह Particular Alternator में आप देख सकते हो, 3 CTBT Coils है, और उसके Tappings है, तो यह हो गए आपका 4 सबसे ज़्यादा Important Spare Parts, उसके बाद आता है आपका Slippering Brush Holder, क्यूंकि यह Slippering Alternator है, इसमें Rotor में Slippering लगा हुआ है, और यह Power Transfer करने के लिए उसका Brush Holder है, तो Brush Holder भी आप देख सकते हो, टोटल 4 Brush Holders है, तीन आपके AC Power के लिए RYB और 4 वाला है, यह आपका Neutral है, तो अभी हम देखते हैं, कि यह सब Spare Parts मिलके कैसे काम करते हैं, और हमें Voltage Generation कैसे मिलता है, चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, तो अभी आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है, यह एक Diagram है, जो Wire Connection भी आप कह सकते हैं, त्री Phase Slippering Alternator का, तो जैसे मैंने आपको कहा था, कि त्री Phase Slippering Alternator में, टोटल 4 बहुत Important Parts रहते हैं, तो उसमें से एक हो गया आपका Main Stator, दूसरा हो गया आपका Main Rooter, उसके बाद आते हैं आपके 3 CTBT Coils, उसके बाद आता है चौता सबसे Important हमारा Rectifier, तो अभी यह चारों को हम दो Group में Divide कर सकते हैं, तो यह हो गया हमारा, यह हो गया हमारा Main Alternator, और उसके बाद यह हमारा हो गया, यह Exciter Part, तो हमारा CTBT Thin Coil, CTBT Coil और Rectifier यह होता है हमारा Exciter Part, और Stator और Rooter हमा होता है हमारा Main Alternator, कोई भी Alternator को अगर हमें चलाना है, अगर कोई भी Alternator से जब voltage आती है, वो सिर्फ और सिर्फ एक principle पर depend है, उसे कहते हैं हम Fleming's Left Hand Rule, तो अगर आप नए है Alternator के field में, तो सबसे पहले आपको Fleming's Left Hand Rule समझना चाहिए, उसे study करना चाहिए, उसके बाद या आपको कोई भी Alternator का working समझ में आ जाएगा, तो Fleming's Left Hand Rule हमें कहता है, कि वेन अ करेंट केरिंग कंड़क्टर, यानि कि ये वेन अ करेंट केरिंग कंड़क्टर, is placed under magnetic field, मतलब ये जो हमारा stator winding है, ये हमारा magnet है, तो जब इसको voltage देंगे, तो ये magnet generate करेंगा, तो Fleming's के रूल के हिसाब से, when a current carrying conductor is placed in a magnetic field and rotated towards his axis, मतलब जब ये winding को आप जो magnetic field के अंदर दालते हो, और उसे घुमाते हो, तभी एक EMF generate होगा, तो वो EMF ये तीन वायर में आएंगे आपके, एक, दो, तीन, तो Fleming's का रूल कहता है, when a current carrying conductor is placed in a magnetic field and rotated towards his axis, it will generate an EMF, तो ये यहाँ पे आपका EMF, मतलब voltage generate हो जाएगा, तो इसी reason के वज़ा से, आप कोई भी alternator ले लिजे, पुराना model हो जाए, नया model हो, उसमें दो चीजे common रहेंगे, एक rotor और एक stator, तो दोनों में से कोई भी एक part AC winding रहेगा, और दुसरा part DC winding रहेगा, तो क्यूंकि एक conductor चाहिए, जो current carry कर सकता है, और दुसरा, एक magnetic field चाहिए, तो हमारे ये model में, ये जो आज का topic है, वोज topic के model में, हमारा magnetism का काम ये करेगा, जो हमारा stator winding है, और जो हमारा conductor का काम है, वो हमारा ये rotor winding करेगा, तो क्या होगा, as per flaming's left hand rule, जब भी rotor stator में गुमेगा, तो पूरा 220 voltage नहीं आएगा, ना ही 415 voltage आएगा, ये possible नहीं है, क्योंकि हमारा जो rpm है, वो maximum 3000 rpm है, तो क्या होता है, जब stator rotor के बीच में अंदर घुमता है, तो एक छोटी से voltage generate होती है, और वो voltage यहाँ पे आती है, वो कभी भी 220 या 415 नहीं रहेगे, उसे 220 या 415 पे लाने के लिए, हमें जरूरत है हमारे excitator unit के, तो ये जो हमारे 3 coils और rectifier है, ये हमारे excitator unit है, जो हमें थोड़ी सी voltage जो आती है, उसे बढ़ा के वो 415 कर देगे, तो वो कैसे करते हैं हम देखेंगे, तो मान लिजिए, stator rotor के बीच में घुम गया, यहाँ पे एक छोटी सी voltage डेवलप हो गए, समझ लिजिए, ये 50 volt है, तो 50 volt यहाँ पे generate हो जाएगे, तो जो 50 voltage है, वो CTBT के input हो गई, तो और जो उसके output है, वो भी मान लिजिए 50 volt हो गई, तो अब क्या करना है, अभी ये voltage को बढ़ाना है, तो हम क्या करते हैं, जो CTBT के tapping है, जो तीन CTBT के tapping है, तो उसमें से हम एक tap हमारे rectifier को दे देते हैं, तो तीन coils के तीन tap हो जाएंगे, जो rectifier में चले जाते हैं, तो उसमें क्या होगा, यहाँ से हमारा AC हम rectifier में देखे, यहाँ पे उसका output लेते हैं, तो जैसे हम यह voltage यहाँ पे देंगे, rectifier से DC होके हमारे main stator में चले जाएंगे, main stator हमारा DC magnet जैसा काम करता है, तो जैसे ही यह voltage, CTBT से जैसे voltage इसमें जाएगे, तो इसकी जो magnetic field strength है, वो बढ़ जाएगे, तो जैसे ही magnetic field strength बढ़ जाती है, तो यह जो residual voltage है, through magnetic induction, यह जो residual voltage है, मतलब यहाँ पे जो 50V हमें मिला था, यह दीरे दीरे बढ़ने लगेगा, तो यह cycle ऐसी चलती रहती है, कि 50 से 100, 100 से 1500, 1500 से 200, ऐसे करते करते, वो 415 हमारा achieve हो जाता है, तो जैसे मैंने आपको कहा था, यह हमारे tapping से, तो अगर आपने यह first select कर लिया, तो यहाँ से कम voltage rectifier में चाहेगे, वहाँ से जो DC होगी, वो कम voltage रहेगी, और यहाँ पर magnetic जो field generate होगी, उसकी मात्रा कम हो जाएगी, तो जैसे जैसे हम यह tapping के selection बढ़ाते जाते हैं, यहाँ पर उसका magnetic field का strength है, वो बढ़ते जाता है, यह जब magnetic field बढ़ता है, तभी हमारी जो EMF generation है, वो बढ़ जाते हैं, तो यह सी कारण के वज़े से, यह CTBT में हमें यह option दिया गया है, तो अगर हमें voltage बढ़ाना है, तो यह tapping हम बढ़ते जाएंगे, अगर घटाना है, तो यह घटाते जाएंगे, तो जैसे हम इसको बढ़ाएंगे, हमारा rectifier से जो output जाएगा, वो यह field strength को बढ़ाएगा, और जैसे यह field strength बढ़ेगा, हमारा जो magnetic flux है, वो ज़्यादा cut होके, यहाँ पे हमें ज़्यादा EMF generate हुआ मिल जाएगा, तो वो इसाब से हमें यहाँ पे हमारा output मिल जाता है, तो friends यह पूरा एक working है, slipping alternator का, ज़्यादा complicated नहीं है, बहुत ही easy है, सिर्फ आप इस दोनो इस चारो पार्ट को दो, जो चारो spare parts हैं, उनको दो group में बाढ़ देचे, हमारा यह दो हो गया main alternator और यह उसका exciter unit, तो जो भी हमें voltage desired voltage चाहिए, वो हमें यह tapping बढ़ाने से मिल जाता है, CTBT का tapping बढ़ाने से मिल जाता है, जैसे हम voltage बढ़ते हैं, हमारे rectifier में ज़्यादा voltage डेवलप हो जाती है, जो DC होके हमारा main stator का magnetic field बढ़ा देते हैं, तो friends यह हो गया हमारा पूरा explanation sleeping alternator के बारे में, अगर आपको कोई भी question है, तो आप मुझे comment में बेज सकते हो, अगर वीडियो पसंद आए, तो like और subscribe जरूर केजिए, thank you very much. करेंगे कर दो कर दो कर दो.